बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to cooking Mahal. आज मैं आपके साथ mango delight trifle की रेसिपी शेयर करूंगी। जैसा कि गर्मियों का मौसम है और गर्मियों के मौसम में कोई ठंडा मीठा ना हो तो मज़ा ही नहीं आता। तो ये मैंने ट्राइफल बनाने के लिए एक लीटर दूध ले लिया है। दूध को बॉयल आने तक हम इसको पकाएंगे। ये मैंने चार चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लिया है। ये mango कस्टर्ड पाउडर है। अब मैं इसके अंदर दूध शामिल कर दूंगी। दूध शामिल करके आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि इसके अंदर कोई लंप वगैरह ना रहे। दूध को बॉयल आना शुरू हो गया है। अब ये आधी प्याली मैंने चीनी की ली है, ये हम इसके अंदर डालेंगे। आप चीनी जो है वो अपने टेस्ट के मुताबिक भी शामिल कर सकते हैं। अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। चीनी हमारी अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब मैं इसके अंदर कस्टर्ड वाला दूध जो है वो शामिल करूँगी। आपने पहले कस्टर्ड वाले दूध को मिक्स कर लेना है क्योंकि नीचे ना कस्टर्ड बैठा हुआ हो। अब एक हाथ से आपने कस्टर्ड वाला दूध शामिल करते जाना है और दूसरे हाथ से आपने चम्मच से चलाते जाना है। चम्मच आपने चलाते रहना है। अगर आपने चम्मच चलाना छोड़ दिया तो आपकी गुठलियाँ पड़ जाएंगी। अच्छी तरह से मिक्स करना है। आप चम्मच को चलाते जाएंगे, इसने खुद ब खुद ही मिक्स होते जाना है। तो चलें जी, हमारा जो कस्टर्ड है ये देखें, ये रेडी हो गया है। आपने इसको बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना क्योंकि इसने ठंडा होके भी थिक होना है। अब, अब हम इसकी फ्लेम जो है वो बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हम कस्टर्ड को ठंडा करेंगे। ठंडा भी आपने जब ठंडा करना है तो चम्मच हिलाते रहना है दो चार मिनट और फिर उसके बाद छोड़ना है, नहीं तो आपके कस्टर्ड के ऊपर मलाई आ जाएगी और आपका जो कस्टर्ड है उसके ऊपर उसके अंदर लंप पड़ जाएंगे। जितनी देर हमारा कस्टर्ड ठंडा हो रहा है उतनी देर मैंने मैंने ये mango की क्यूब्स कट कर ली हैं। ये देखें, आपने किसी भी mango को काट लेना है सारा, इस तरह से उसका सारा पीस जो है वो उतार लेना है आपने। आपने पहले बिल्कुल सीधा स्लाइस इस तरह से काट लेना है। काटने के बाद इस तरह से हमने कट कर लिया इसको। फिर दूसरी तरफ भी इस तरह से हमने इसको कट कर लिया। कट करने के बाद हम नीचे से थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये इस तरह से आपकी क्यूब्स जो हैं वो बाहर आ जाएंगी। और आप अगर इस तरह से बाहर नहीं करना चाहते तो अंदर भी आप इनको निकाल सकते हैं किसी भी चम्मच की मदद से। मैंने एक पैन में एक कप पानी को गर्म कर लिया है। अब मैंने जेली पाउडर ले लिया है, ये रेड कलर की जेली है, ये हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से इसको हल करेंगे। ये अच्छी तरह से सारे क्रिस्टल जब तक डिज़ोल्व ना हो इसको हिलाते रहना है और उसके बाद आपने फ्लेम बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। पहले बाहर ठंडा करना है, उसके बाद आपने इसको फ्रिज में अगर ठंडा करना हो तो बाद में रखना है, पहले बाहर ही ठंडा करना है। ये आधा कप मैंने व्हिपिंग क्रीम ले ली है। अब हम इसको विप कर लेंगे।
ये क्रीम मेरी विप हो चुकी है, सात से आठ मिनट में ये विप हो जाती है। ये मैंने एक डिश ले ली है। अब डिश के अंदर नीचे हम कस्टर्ड डालेंगे। ये हम कस्टर्ड की लेयर लगाएंगे। ये एक लेयर मैंने कस्टर्ड की लगा दी है। अब मैं ये इसके ऊपर ये सॉफ्ट वाले जो केक हैं ये लगा दूंगी। अब हम इसके ऊपर एक और लेयर कस्टर्ड की लगा देंगे। अभी हम ये इसके ऊपर पर जेली लगाएंगे। मैंने पाइपिंग बैग के अंदर जेली डाल ली है, ये हम ये लगा देंगे इसके ऊपर। अब हम इसके ऊपर एक और कस्टर्ड की लेयर लगा देंगे। अब हम इसके ऊपर mango क्यूब्स डालेंगे। mango क्यूब्स मैंने लगा दिए हैं। अब हम इसके ऊपर एक और कस्टर्ड की लेयर लगाएंगे। ये हमने कस्टर्ड की लेयर ऊपर भी लगा दी है। लास्ट पे हम इसके ऊपर व्हिपिंग क्रीम से फूल बनाएंगे। ये इस तरह से हमने इसके ऊपर फूल बना देने हैं। Most favourite mango delight trifle ready हो चुका है। आप इसको ठंडा कीजिएगा, फ्रिज में तीन से चार घंटे रख के फिर यूज़ कीजिएगा और गर्मियों में इसका ठंडा ठंडा मज़ा उठाइएगा। चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह पाक हम सबको सबको खाना काबा की हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन। अल्लाह हाफिज़।